दोस्तों, मैं अल्पना सरोज, स्वागत है आप सभी का swadisht bhojan में। दोस्तों, आज हम बनाएंगे मूंगफली मसाला। दोस्तों, ये बहुत ही चटपटा लगता है खाने में, इसको बनाना भी बहुत ईजी है। दोस्तों, आप दुकानों से लाते हैं, वो लाने की आपको ज़रूरत नहीं है, आप घर पे भी बना सकते हैं मसाला मूंगफली। तो इसको बनाने के लिए दोस्तों हमारे पास यहाँ पे मूंगफली है। मूंगफली को हम सफ़े पानी से अच्छे से धो लेंगे, जैसे कि इसमें जो भी धूल मिट्टी वगैरह है वो सब बाहर हो जाएगा। तो इसको हम अच्छे से दो तीन पानी से धो करके साफ़ करेंगे दोस्तों। तो हम इसको किसी अलग बर्तन में रखेंगे। और एक बात दोस्तों, जिस बर्तन में हम मूंगफली को रखेंगे उसी मसाला मिलाएंगे और उसमें पानी बिल्कुल नहीं होना चाहिए, नहीं तो मूंगफली के दाने नरम नरम बनेंगे और अच्छा नहीं लगेगा खाने में। उसके बाद दोस्तों हमारे पास यहाँ पे है आधा कटोरी कॉर्नफ्लावर। इस जगह आप चाहें तो चावल का आटा ले सकते हैं। यहाँ पे एक कटोरी बेसन है। उसके बाद दोस्तों मसाले में हमारे पास यहाँ पे आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर और एक चम्मच है गरम मसाले का पाउडर, आधा चम्मच जीरे का पाउडर है, आधा चम्मच से कम काली मिर्च का पाउडर है, आधा चम्मच नमक है या स्वादानुसार। यहाँ पे है एक चम्मच शेजवान चटनी, इस जगह आप लहसुन का पेस्ट ले सकते हैं। काला नमक आधा चम्मच है, आधा चम्मच हल्दी। तो मूंगफली में हम सूखे मसाले मिलाएंगे। दोस्तों, अभी तक चैनल को आपने सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दीजिए और बगल में बेल की घंटी है, आप उसको बजाना ना भूलिएगा। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह से अच्छे से मसाले को मिलाएंगे। तो दोस्तों इसमें मसाले अच्छे से मिल गए हैं। अब इसमें हम डालेंगे कॉर्नफ्लावर, बेसन डालेंगे दो बड़े चम्मच। तो बेसन अभी ज़्यादा नहीं डालेंगे दोस्तों, दो ही चम्मच डालेंगे। अगर हमें ज़रूरत फिर से पड़ेगी तो हम ले सकते हैं। तो अब इन सबको हम मिलाएंगे। अगर मसाला मूंगफली में अच्छे से नहीं लग रहे हैं तो आप दो चम्मच यहाँ पे पानी डाल सकते हैं। पर यहाँ पे ये देखिए, मैं इसमें पानी नहीं डाल रही हूँ, अच्छे से मसाला इसमें चिपक गए हैं। तो ये देखिए दोस्तों, इस तरह के हमें मूंगफली चाहिए, ये रेडी हो गए हैं। तो चलते हैं हम कढ़ाई की तरफ। कढ़ाई में डालेंगे दोस्तों हम रिफाइंड का तेल। तेल अच्छे से गर्म हो गया दोस्तों। अब इसमें हम डाल देंगे मूंगफली के दाने। कढ़ाई में जितने मूंगफली के दाने आएंगे उतने हम डाल देंगे। और हम दोस्तों गैस की आंच मीडियम करके इसको फ्राई करेंगे, जैसे कि अच्छे से फ्राई हो। अब इसको हम डुला देंगे, एक तरफ अच्छे से सिक गया है। ये देखिए, इसको हमें ज़्यादा फ्राई नहीं करना है, नहीं तो जल जाएगा। तो दोस्तों ये अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसको हम कढ़ाई से बाहर कर लेंगे। तो ये देखिए दोस्तों, मसाला मूंगफली कितना टेस्टी दिख रहा है। आपके मुंह में देख के पानी आ रहा है ना, तो आप भी ऐसे ही घर पे बनाइए, खाइए। और दोस्तों मुझे कमेंट में बताइए कि आपको मसाला mungfali की recipe कैसी लगी।